Let's do question number 7th of exercise 5C that is fractions. Question number 7th is find the equivalent fraction of. Equivalent fraction निकालनी है किसकी 36 upon 48 की जिसका numerator 9 हो. First case में हमारा numerator क्या होना चाहिए? Numerator 9 होना चाहिए, और 36 upon 48 का, तो numerator होता है उपर वाला, तो obviously, देखिए multiply करेंगे या divide करेंगे, वो कैसे पता चलता है? यहाँ बड़ी डिजिट है और हमें छोटी डिजिट लानी है, तो obviously, जब भी बड़ी डिजिट से छोटी डिजिट लानी होती है, तो हम क्या करते हैं? divide करते हैं, तो 36 को किस number से divide करेंगे, कि 9 आ जाए, तो हम इस 36 को 9 से ही divide कर लेते हैं, तो वो कितना आता है? 4 जाज आ जाए, तो हमने 4 से divide किया, तो 9 आ गया, रैट? हमने क्या किया? इस 36 को इस 9 से divide किया, तो 4 आया, उस 4 को blank में लिख दिया, अब जो भी value blank में लिख दिया है, उपर नीचे उसी number से divide कर देंगे, तो हमने इसे 4 से और 48 को भी 4 से divide कर दिया, तो यह कितना आ जाएगा 4 से divide किया, 36 को 9 आया, और 48 को 4 से divide करेंगे, तो 12 आएगा, आप चाहें, तो side में करके देख सकते हैं, 48 को 4 से divide किया, 4 ones are 4, देखिए, 8 उतारा, 4, 2's are 8, तो 12 आ गया, तो 9 upon 12, equivalent fraction है किसका? 36 upon 48 का answer, Let's do second part now, second part is denominator 4, denominator 4 कैसे आएगा? देखिए, यहाँ पे लिख लेते हैं, denominator, denominator हमारा 4 आना चाहिए, 36 upon 48 में denominator है, हमारा 48, 48 हमारा 4 आना चाहिए, तो मतला 48 को मैं किस से divide करूं कि answer हमारा 4 आए, तो obviously अभी हमने divide किया था, 4 से तो हमारा 12 आ रहा था, हमने 48 को 4 से divide करेंगे, तो 12 आ रहा है, तो that means 12 से ही divide करेंगे, तो 4 आएगा, तो हमने क्या किया? उपर नीचे 12 से divide कर दिया, तो यह कितना आ गया? हमें पता है, 12, 3 जा 36, 36 को divide किया, 12 से तो 3 आता है, 48 को 12 से divide करेंगे, तो 4 आता है, तो 3 upon 4 is the answer, let's do question number 8th of exercise 5C, that is fraction, question number 8th is, find the equivalent fraction of 56 upon 70 with numerator 4, हमें first part में numerator 4 लाने है, numerator 4 लाने है, किसका? 56 upon 70 का, तो that means numerator होता है 56, उपर वाली digit, तो हमने 56 को किस से divide करें कि 4 आ जाए, अब मेरे बिल्कुल दिमाग में नहीं आ रहा किस से divide करेंगे, तो मैंने यहाँ पर 56 को ही 4 से divide करके दिख लिया, दिखे, 4 ones are 4 हो गया, 16 हो गया, 4s are 16 आ गया, तो that means 14, तो यहाँ पर हम 14 से divide करेंगे, तो मैंने यहाँ लिख दिया, 14 से उपर नीचे divide कर दिया, तो यह कितना आ गया हमारा, उपर तो 4 आ गया, और 14, 5s हमें पता है, 70 होता है, answer, let's do second part now, second part में वो कह रहा है, कि denominator 10 आना चाहिए, denominator, denominator 10 आना चाहिए, तो that means 56 upon 70 को, denominator है हमारा 70, 70, तो 70 को किस से divide करूँ, कि हमारा 10 आ जाए, obviously 7 से divide करूँगी, तो divide by 7, उपर नीचे हमने 7 से divide कर दिया, तो यह कितना हो गया, 7, 8s are 56 होता है, और 7, 10s are 70 होता है, तो 8 upon 10 is the answer,